कोरोना वाइरस संकट का असर ना सिर्फ देश के लोगों पर पड़ा है बलकि देश की अर्थविवस्ता की कमर भी इस महमारी के कारण बूरी तरहा तूड गई हैं एक और जहां जीडीपी के आंकड़े चिंता में डालने वाले हैं तो वहीं कारोबार पर भी इस वाइरस का भयाना कसर देखने को मिला है इन सब के बीच इस संकट के दोरान कॉंग्रेश नेतार राहूल गांधी लगातार अर्थविवस्ता के एक्सपर्ट से चर्चा कर रहे हैं रगुराम राजन अभिजित बनर जी और हौवर्ट के प्रोफेसर समेत अन्ने कई विसी सग्यों से बात कर चुके राहूल गांधी अब इस कड़ी में गुरुवार को देश के बड़े उद्यमी राजीव बजाज के साथ बात करेंगे इस बात की जानकारी खुद राह कि बात करेंगे इस पूरी बात्चीत का एक ट्रेलर भी जारी किया गया है जिसमे राहूल गांधी ने राजीव बजाज से कई तरह के सवाल किये हैं आप भी सुनिये I was speaking to some experts and some specialists which he said look that the moment you apply a full lockdown you're changing the nature of the disease from a non-fatal disease to a fatal disease in the minds of people and once you've done that then to reverse that that is going to take significant amount of time and it's going to take a lot of effort and he also said that look don't view the lockdown as a on-off switch it's not going to be an on-off switch on the one hand a porous virus makes sure that the porous lockdown makes sure that the virus will still exist and as you said it is still waiting to hit you when you unlock so you have not solved that problem but you have definitely decimated the economy you flattened the wrong curve you know it's not the infection curve it's the GDP curve this is what we have ended with the worst of both worlds गौरतलब है कि राहूल गांधी कोरोना संकट के बीच लगातार experts से बात कर रहे हैं जिसमें वो कोरोना वायरस की महामारी lockdown और फिरी से अर्थविवास्तार पर पढ़ने वाले असर को लेकर चर्चा कर रहे हैं अब तक राहूल गांधी ने कई experts से बात की हैं 30 अप्रेल को उन्होंने पूर्व RBI गवर्नर रगराव राजन से बात की थी पाच मई को नोबेल पुरसकार विजेता अर्थशास्तर अभिजीत बनरजी से बात की थी और वहीं 27 मई को दुनिया के दो जाने माने health experts आशिश जा और जुहान गिसेक से लोकडाउन के बात की स्थिति को लेकर चर्चा की थी